आज़े ये गाईस और थोड़ा सा नई सीरीज शुरू कर रहे हैं इंगलिश एक्सप्रेसों में और विल बी टार्गेटिंग दी करेंट एक्जाम्स जो भी हमारे आने वाले हैं वाटेवर एक्जाम्स एक है ये ध्यान रखना तो उसको आर के तिवारीज की टीजीटी इंगलिश क्लासेज बोल रहे हैं यार चलिए यार आ जाते है जल्दी से U.P., T.G.T., P.G.T. को टारگेट करके अब हम will be starting the classes और I will be picking up the questions only I will be picking up the questions only from your like T.G.T., P.G.T. different area से स्वाती अगर एप उपन नहीं हो रहा you need to get in touch with the like the अध्यन मंत्रा team और छुटी थी तीन चार दिन से अगर फोन नहीं उठाया हो किसी ने तो we were on छुटी, we were on leave ठीक है, side हो रहा हूं मैं रुख जाओ, अभी question दिखा दूँगा रुख जाओ, ठीक है, और क्या करते हैं, बाकि अब फोन करिएगा, और कोई इशू आता है तो you can get in touch with me on telegram I'll get it sorted out, ओके clause तो देखिए, कुछ चीजे हमारी रहती है batch के लिए, ठीक है और वो बहुत lengthy होती है तो clauses ऐसे नहीं पढ़ाया जा सकता है, यहाँ पर बहुत lengthy दो ढ़ाई तीन घंटे का अलग से topic है, ठीक है, यहाँ पर question answer series चलेगी और anybody who wants to pick up the batch, ठीक है they can pick up the batch literature का batch है, डॉक्टर जेके तिवारी जी का और मेरा grammar का है, anybody who wants to go only with ठीक है, grammar only they can go with that, ओके, चलिए अब किया तो चलेगा क्या स्वाती अभी नहीं, आप 10.30 बजे के बाद फोन करिएगा ठीक है, चलिए PRT देखो वैसे तो UP, TGT, PGT मेरे को तो पता नहीं क्यों लगता है सारे syllabus सेम होते हैं ठीक है न, अगर कल को आप, अगर KBS का प्रिपरेशन करते हैं, तो राइटर तो आपको UP, TGT, PGT वाले ही पढ़ने है ठीक है, ये ध्यान रखना, तो ऐसा नहीं है कि ये किसी और के लिए नहीं है आप सिरफ UP जिसने भर रखा है वो ही करेगा, फीस यार वो अभीने बहुत ही nominal फीस है, मेरे ख्याल 500 रुपे की शैद है, 500 रुपे, 700 रुपे फीस है ठीक है ना, और लिटरेचर का थोड़ा महंगा है क्योंकि लिटरेचर लेंदी कोर्स होता है, तो उसका थोड़ा सा महंगा है, वो आप एक बार देख लीजिए और अभी वीडियो चलेगा, तो आप उसमें पता लगा लेंगे, चले, let's not waste the time, 20 questions अब discuss करा करेंगे, ठीक है, यार राहूल मैं एक बार चेक कर लूँगा, मेरे को, अगर मैं बोलू तो मुझे लिटरेचर वाले कोर्स का आइडिया नहीं है, मेरे अपने कोर्स की क्लासिस जो है, वो आपको हमेशा Tuesday, Thursday और Saturday चार बजे मिलेंगी, है ना, तो ओर कोर्सिस के बारे में, I am not sure about it, ठीक है, तो आप एक बार बात कर सकते हैं, देख लूँगा, मैं एक बार क्लासिस कम क्यों हो रही है, और वैसे भी आर तीन-चार दिन छुट्टी थी, थोड़ा patience रखि गए ना, तीन-चार दिन जो है, वो छुट्टी थी, उसमें है, चलिए, अब मैं कोई बाकी question नहीं लूँगा, we'll take 20 questions, और मैंने ये ज़्यादा तर पिक करें हैं, कहां से, आपके, और guys मैं इसमें थोड़ी सी literature terms भी कराऊंगा, जैसे बहुत लोग बोलते रहते हैं, literature करा दीजिए, तो इसमें थोड़ी सी मैं literature terms भी कराऊंगा, जैसे sonnet क्या होती है, leg क्या होती है, iambic pentameters क्या होते है, ठीक है न, pro cake क्या है, sestet क्या है, octave क्या है, तो ये सारी चीजे भी आपको बहुत काम आएगी आने वाले time में, तो छोटी छोटी चीजे तो मैं इसी में cover कर दूँगा काफी हद तक, ठीक, चलिए, पहले question में पूछ रहा है, इन में से predicate कौन सा है, तो guys, अगर आपको किसी को पता हो, तो आप ये मानके चलिए, हमारे पास जो होते हैं, क्या न, मैं आपके, हमारा जो बटा होता है, अगर किसी ने देखा है course में, तो मैंने 5 चीज प्रिडिकेट होता है, फिर उसके बाद हमारे पास प्रिडिकेट होता है guys, ठीक है, actual में अगर आप देखो तो प्रिडिकेट का ही पार्ट ये सारे होते हैं, बट प्रिडिकेट को भी आप further divide कर सकते हो, ठीक है, प्रिडिकेट को भी आप further divide कर सकते हो, प्रिडिकेट जो है वो उसका main part जो होता है प्रिडिकेट का वो होता है verb अगर आपने प्रिडिकेट बोला तो verb उसका सबसे important part है ध्यान रखिएगा off और object होता है और मेरी request है इसके दो object होते है direct object और indirect object है ना ये हमें पता होने चाहिए उसके बाद c में हमारा compliment आता है compliment compliment भी हमारे दो तरीके के होते हैं subject होते हैं और object होते हैं subject compliment और object compliment और a for जो है guys वो adverbial होते हैं या जिसको आप बोल लो adjunct ठीक है तो ये पूरा spoke होता है अगर आप tgt, pgt, up कर रहे हैं ठीक है अगर आप tgt, up कर रहे हैं तो आपको ये basic बाते पता होनी चाहिए ठीक है एक जो पूरी line है वो पाँच पार्ट में divide होती है subject में, predicate में object हमारे दो टाइप के indirect, direct c हमारे पाद कॉम्पलिमेंट और a for adverbial और adjunct ठीक है तो ये बहुत जरूरी बात है अब हम देखते हैं कि predicate हमारा कौन सा है वो पूछ रहे कि इसमें बताईए predicate कौन सा है तो देखिए गाई predicate मैंने बोला सबसे important part predicate का होता है verb तो इसका मतलब आपको वो पार्ट जरूर लेना है इसमें जिसमें verb हो ठीक है उसका वो पार्ट देखिए यार अगर तिवारी जी की class है तो दीपक सर कैसे बता देंगे आप समझो बात को यार अगर तिवारी जी की class है तो दीपक सर कैसे बता देंगे वो आपको तिवारी सर बताएंगे या वो आपको अध्यन मंत्रा बताएगा अब अगर mathematics की class नहीं हो रही तो यहां 50 class चलती है तो अगर मैं schedule update करूँगा तो मैं फिर फस जाओंगा हाँ मेरी class नहीं हो रही हो आप मेरे से पूछेंगे ठीक है कि मैं बाकी class का information ले रहा हूँ और counseling type में चला गया हूँ ठीक है ना that is something which is highly impossible for me क्योंकि मेरे पाँ telegram पे भी message आते है मेरा KBS का PGT commerce का course नहीं यह पता नहीं कौन सा नहीं चल रहा मैंने का यार how can I manage the entire course यह ना चलिए तो यहां पर जो answer है वो है B for Bombay क्योंकि play जो है आपकी यहां पर verb है ठीक है यहां पर लोग D लगा रहे है D बिल्कुल गलत answer होगा D में तो यह subject भी आ रहा है है ना यह रहा adjunct additional part adjunct होता है जितना भी additional part है वो adjunct होता है तो यहां पर तो अगर मैं इसको divide करूँ तो guys my friends and I आई तो आपका क्या है basically subject है ना play आपका जो है वो क्या है play आपका है basically इसको अगर मैं divide करूँ यह है आपका predicate football आपका जो है वो है object football आपका क्या है यहां पर object है ना और in the park sorry in the park in the park और on Sunday morning जो है यह आपके adjunct है तो इस तरीके से इसको पूरा divide कर सकते हैं इस तरीके से इसको पूरा divide कर सकते हैं यह ध्यान रखना तो हमारा answer जो है वो c है यह ध्यान रखेगा चलिए दूसरे question की तरफ बढ़ते हैं guys शुरू के 10 question हमेशा आसान होंगे और 10 question जो है यह ध्यान रखना वो tough होंगे tough in the sense की फिर वो थोड़ा सा level high होगा और if you are already prepared तो I don't think so की कुछ भी आपके लिए tough है अगर आप prepare कर रहे हो ढंग से prepare कर रहे हो तो I don't believe so anything is difficult for you चलिए आज़े यह विक्सन का और यह ध्यान रखना यार UP वाले में singular, plural, noun यह बहुत पूछे जाते हैं गाईसे ना सो यह हमें बहुत ध्यान रखना है मेर जो है गाईस ध्यान रखना मेर जो है वो होर्स का फीमेल है मेर किसका फीमेल है होर्स का फीमेल है यू जो है वो रैम का फीमेल है रैम मतलब होता है शीप यू जो है वो किसका फीमेल है रैम काचा गाईज ये फीमेल है ध्यान रखना ये फीमेल है फिली जो है वो कोल्ट का फीमेल है कोल्ट होता है बेबी होर्स कोल्ट क्या होता है गाईज बेबी होर्स ठीक है फिली तो फिली उसका फीमेल है और folks जो है वो guys vixen का male है ये male है ध्यान रखना ये male है और vixen जो होती है वो चलाक लोमडी के लिए बोला जाता है और vixen जो है वो star plus lady के लिए भी बोला जाता है जैसे vixen मतलब जैसे नाम होगा vixen तो face की expression ही बहुत cunning हो जाएंगे face के expression ही बहुत cunning हो जाएंगे वो star plus की lady that is called vixen ठीक ओहो चलाक लोमडी है ना चलाक लोमडी चलिये तो हमारा answer यहाँ पर होगा fox ठीक है fox का जो masculine है force का जो masculine है वो है आपका sorry vixen का masculine कोन है fox mayor का masculine है horse you का masculine है यह ram और philly का masculine है cold ठीक है चलिये आज यह third number दिखते है guys अच्छा असान है और देखो एक चीज़ मैं आपको बता दू अब मैं करा रहा हूँ UP, TGT, PGT के questions है ना जो आपको किसी भी जगे काम आएंगे बट वहाँ पर असान भी बहुत आता है हाँ tough भी आएगा थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे literature की तरफ हम चलेंगे मैं पूरा literature तो नहीं कराऊंगा भाई मैं पहले clear कर रहा हूँ ठीक है that is something which is a you know again a complete course ठीक है तो हाँ बट मैं literature की basic terms आपको जरूर कराऊंगा थोड़ी figure of speech और यह सब और अपना जो मेरा English का paid course है उसमें भी मैंने अब literature की एक दो classes extra डालनी शुरू करी है ताकि UP, TGT, PGT को they can get the extra benefit ओके देखियो homophones क्या होते है homophones होते है homo का मतलब होता है same है ना homo का मतलब होता है same और phone का मतलब होता है sound है ना same sound वाले जानि जिनका sound same होता है spelling शैस सेम ना हो बाकी चीज सेम ना हो ठीक है ना जैसे principle प्रिंसिपल है बोले में एक ही लगेगा stair stair है बोले में एक लगेगा steel steel है बोले में एक लगेगा है ना जैसे अगर मैं बोलू waste है ना और waste same लगेगा Sun है ना Sun same लगेगा Bye है ना और Bye same लगेगा ठीक है So बहुती simple है ठीक है यहां पर answer क्या आएगा Kite और Ket ठीक है तो यह वाला आपका homophonic नहीं है यह ध्यान रखिएगा यह वाला pair आपका homophonic नहीं है ये ध्यान रखिएगा अच्छा चलिए next पे चलते है homophones होते है कोई बता सकता है palindrome क्या होता है English में कोई बता सकता है आप में से palindrome क्या होता है anagram क्या होता है चलिए बताईए जल्दी से anybody who knows about it palindrome और anagram please बताईए क्या होते है यार ये English है हर class के लिए important है क्या बते करते हो कई बार मैं हरान होता हूँ अगर आपको ये नहीं पता लग रहा ये किस के लिए important है दिक्कत हो जाएगी आपको है ना और English हर exam के लिए important है need to very very this is very important for almost all the exam और अगर exam के लिए important ना हो तो वैसे भी पढ़ लो यार ठीक है वैसे भी पढ़ लो बहुत ज़रूरी है ठीक है ये ध्यान रखना चलिए पैलिंड्रॉम वो वर्ड होते हैं जो आगे और पीछे से पढ़ने पर सेम रहते हैं जैसे किसी ने लिखा था मले आलम है ना किसी ने यहां लिखा था मले आलम ठीक है मैडम ठीक मैडम रैफर रैफर है ना तो वो होते है पैलिंड्रेम वो वर्ड जो आगे पीछे से पढ़ने पर सेम रहते हैं हिंदी में मैसेज ना लिखे कोई भी माई रेक्वेस्ट तो एवर्रीवन अट लीस्ट फॉर सेटेन पीरिड यू कन राइट इन इंग्लिश ठीक है ये ध्यान रखना एनाग्रेम वो वर्ड होते हैं वेर यू आर इनो मेकिंग न्यू वर्ड विद दी हेल्प आफ दी ओल्ड वर्ड वर्ड बाइ स्क्रांबलिंग इट आप उसको क्या कहते हैं आगे पीछे करके नया वर्ड बना देना मैं हमेशा से एक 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 जामपल देता हूँ चाम चाम को आप स्क्रांबल अप करोगे तो मार्च बन जाएगा है ना चाम को आप स्क्रांबल अप करोगे तो मार्च बन जाएगा ये ध्यान रखना ठीक है तो ये ध्यान रखिए रेतो आप रहने दीजिए है यह seated के लिए class नहीं है अगर आप जाना चाते हैं जा सकते यार बार बार मैं बोल रहा हो यह message मत लिखिये यह बड़ा अटपटा message होता है की यह class seated के लिए है के नहीं अगर मैं बार बार बोलता हूँ अगर आपको यह पता नहीं लग पारी यह class किसकी है तो guys आप किस exam की त्यारी करेंगे आप खुद फस जाएंगे ठीक है So my request to everyone यार यह आपको seated में question दिखेगा अगर आप previous year दिखेंगे homophonic pair, palindrome, anagram यह सब आपको क्या होते है seated के अंदर मिल चुके है दिख चुके है ना तो मेरी request यह है you need to check your exam the class is for almost all the exams but right now the questions are being picked up only from the UP, TGT, PGT but ऐसा कोई मोहर नहीं लगा कि यह UP, TGT, PGT का है तो कहीं ओर आएगा नहीं ठीक है please try to understand चलिए next लगाईए क्योंकि मैं यही जवाब देता रह जाओंगा बनाईए गाईज, यह मैंने TGT के main paper में से question लिए है TGT का जो आपका main paper है अज़ा कोई sorry worry word ना लिखा करें यहाँ पर ठीक है, don't get worried about it मेरा बस एक कहने का मतलब है अगर आप किसी exam की त्यारी कर रहे हैं तो please understand है ना, अगर आपने उसके exam को ही नहीं देखा आस तक तो आप त्यारी क्या करेंगे अगर आपने उसके previous year questions नहीं देखे उसके exams को नहीं देखा और आप चल दिये हैं फॉर्म भरके तो guys क्या कर रहे हैं, living in fool's paradise you know, we are you know, sowing the wild oats English में बोलते है, we are sowing the wild oats मतलब we will not get any fruitful result out of it ठीक है, palindrome, anagram, सारे examों में पूछे गए है homophonics, सारे examों में पूछे गए है और सारे exam सेम है, यार मैं तो आस तक ही नहीं समझ पाया है लोग इतना differentiate क्यों करते है आप English जानते हैं, किसी भी exam में बैठी है मेरे को लगता है, बिलकुल आराम से काम हो जाएगा Guys, बड़ा important है, there is no exception, dash, this rule और every rule अब आप क्या करते हैं, आप Hindi to English translation करते हैं अब इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए कि कैसे बनाना अब देखो, Hindi English translation वाले बहुत दिख रहे हैं मुझे आप मुझे बताईए, there is no exception to this rule या for this rule जो Hindi English translation करते हैं, वो लगाएंगे for और जो चलाते हैं flow, वो लगाएंगे to ठीक है, वो लगाएंगे to ध्यान रखना तो अगर मैं बोलू, no exception to यार मैं क्या बोल रहाँ, there is no exception to this या there is no exception for this, नहीं there is no exception to, exception के साथ two words चलता है English में, यह ध्यान रखिएगा there is no exception to this rule अब मैंने फिर बोला, proposition is something where if you do the Hindi to English translation you will always be in trouble अगर कोई लोग यह समझते हैं कि proposition को वो Hindi English translation से ठीक करते हैं नहीं, मैं request करूंगा anyone who is preparing for the exam please, चाए 15 minute की reading करो but please start doing 15 minutes reading on daily basis reading gives you the assimilation of the language acquisition of the language if you study language only with the help of grammar that is very very dangerous precedent that you are setting up okay, so what my request to everyone is to prepare the language with the help of reading and then you can go to the grammar as well okay, but studying a language only with the help of grammar is a lethal precedent or I would say it's a very very dangerous one okay, तो वो फिर लोग फस्ते हैं चलिए next लेते हैं guys अब मैं फिर बोल रहा हूँ यह सारे के सारे word जो हैं आपके कहां से उठाए गए हैं TGT, PGT के जितने paper मेरे पास पड़े हैं अब वो सारे में से मैं question उठा उठा के आपके सामने लेकर आऊंगा okay, so that you can get the idea what kind of questions you can get out of it okay, चलिए there is a widespread dash against the management अब against the management है तो क्या होगा, देखिए नितिन क्या check करना है चलिए there is a widespread dash against the management ठीक है, अब देखिए अगर management के against है तो वो feelings तो नहीं हो सकती sentiments भी against नहीं होते sadness भी against नहीं होती है ना, तो अगर मैं बोलू resentment अब resentment को शहिएद मैं चाल बार बता चुका हूँ resentment means like the anger देखिए कितने synonym लिखते हैं anger, है ना, furor ठीक है, spleen wrath indignation indignation ire ठीक है ना, ire यह सारे वर्ड हैं गुसे के लिए तो showing the resentment against the people means showing the agitation or we can say the gussa against someone है ना, there is a widespread resentment against the Nitish Kumar that's why he could not perform well in the election है ना, there was a widespread resentment against Nitish Kumar in the Bihar election that is the reason why he could not perform well rage बोल सकते हो, ठीक है ना, यह वर्ड है जो आपके पेपर में आ सकते हैं indignation outrage, yes, social outrage किसी ने लिखा social outrage, thank you सुगाती का साहू जी outrage, there is a social outrage outrage मतलब भी होता है गुसा, ठीक है तो resentment would be the right answer here, guys यहाँ पर क्या answer होगा, right resentment, यह रहा ठीक है, और ऐसे मैंने 5-5, 6-6, 7-7 question एक साथ paper में आते देखे हैं if you are for TGT, PGT English है ना, और यही चीज आपको KBS के आपको TGT, PGT में मिलेगी या फिर आप किसी भी DSSB या उसमें जाएंगे वहाँ पर मिलेगी, ठीक है चलिए, next लगाते हैं, guys देखते हैं जल्दी से who कौन सा word है यह who God helps those who help themselves जल्दी करेंगे, यार है, ना we do not have that much of time so we have, now we will be discussing 20 questions and I strongly believe these 20 questions is going to give you a lot of benefit in your exam and you will see a lot of difference the way you handle the questions अब मैं बार बार यही बोलता हूँ theory करिये but theory is not the solution theory is not the solution guys देखिये, वो कहरा God उनकी मदद करता है जो खुद की मदद करते है तो पहले तो देखिये, यह who है क्या है ना, यहाँ पर who किसके लिए आया है who का मतलब वो लोग, है ना, people है ना, या फिर अगर मैं बोलू तो who किसकी बात कर रहा है, दोस की है ना, तो people की तो यानी देखो, यह who जो है किसी noun के लिए आया हुआ वर्ड है और अगर यह noun के लिए आया हुआ वर्ड है, यह इस relate कर रहा है, इसको relate कर रहा है, ठीक है ना, यहाँ पर help कर लो, sorry, यह help है क्योंकि यह इसके according English बनाएगा, who help themself, ठीक है तो उसको helps नहीं help कर ले ना यह आपका एक relate कर रहा है पीछे वाले वर्ड को इसको हम English में बोलते है relative pronoun, इसको हम क्या बोलते हैं, और यह seated में भी relative pronoun, ध्यान रखिएगा God helps those who help themselves, relative pronoun relative pronoun कौन-कौन से होते हैं, who, which ठीक है, whom whose ठीक है, और अगर मैं बोलू तो what ठीक है, यह हमारे relative प्रनावन होते हैं English में, जो relate करते हैं, ठीक, चलिए नेक्स्ट आईए, जल्दी से बताईए, कौन सा आंसर होगा इसमें, be quick in marking answer, be quick in marking answer, चलिए मैं इसमें spelling mistakes भी कराऊंगा, there are certain other things as well और let's see, अगर कोई literature के नहीं भी है, तो भी उनके लिए वो terms बहुत important है, because sometimes those are the part of general paper as well, okay चलिए, because of the poor dash in the hall, the singers were barely audible barely audible barely मतलब मुश्किल से audible थे because of the poor dash in the hall इश्रत यार यह आपको अध्यन मंत्रा पर ही बात करनी है उस पर, ठीक है न, आपने जो कूर्स लिया है, उसके लिए you need to call अध्यन मंत्रा for that, ठीक है, चलिए, because of the poor dash in the hall, singers were dash audible singers were dash audible ठीक है, तो poor जो थी क्या थी, visibility, lighting और vision देखिए guys, audible की बात हो रही है, तो visibility से audible का लेना देना नहीं, lighting से कोई मतलब नहीं, lighting तो होता है, रोश्नी कितनी थी, lighting का मतलब कितनी रोश्नी थी, रोश्नी से क्या मतलब है, audible होने का और vision से भी कोई मतलब नहीं है, audible होने का, जो आपका acoustics होती है, acoustics होती है, hearing problem, hear से relating, hearing से related, मैंने बोला, acoustics problem में क्या, ठीक है, यह ध्यान रखना, तो acoustics जो है, कही न कहीं, वो hearing से related होती है, तो हमारा answer क्या बनेगा, acoustics, ठीक है, हमारा answer क्या बनेगा guys, acoustics, ध्यान Acoustics मतलब जो hearing related चीज़े होती है उसको हम English में Acoustics related करते है अच्छा बताईए All factory किस से related होता है All factory किस से related होता है बताईए जल्दी से All factory tissues कौन से होते हैं आपके ये होते है Sense of smell है ना All factory tissues किसके होते हैं जो sense of smells होते है My grandma has acoustics problem Yes, acoustics को उससे related हम कर सकते है Acoustics is something which is related to यार अगर मैं बोलू तो कहीं न कहीं related to अच्छा देखो मैं आना touch नहीं होता है ठीक है Touch के लिए कौन सा होता है Touch के लिए होता है palpable Palpable जिसको छू सकते है Tangible ये होता है touch से related Tangible और tactile ठीक है Tactile ये होते हैं जिसको हम touch कर सकते है Tangible assets सुना होगा आपने Intangible assets Tangible, Intangible assets Palpable और Impalpable Tactile इसको हम बोल सकते हैं जिसको हम छू सकते हैं अच्छी lines है अच्छी है और आपके paper किये है अगर असान भी लगे तो कोई नहीं Enjoy the lines है ना चलिए आज ये जल्दी से Quick Quick The eminent lawyer dashes success to the father's guidance An eminent lawyer ठीक है अगर मैं बोलू Eminent lawyer ने अपनी success को अपने father को क्या किया जल्दी बताइए Be quick और request to everyone Please mark the question number यार थोड़ा पेल ले लिया करो Question number लिख दिया करो पता ही नहीं लगता You're marking for 7, marking for 8 है तो ये ध्यान रखना Guys अगर मैं बोलू मैं अपनी success को सिरफ अपने आपको attribute करता हूँ तो अगर आप life में successful होते हैं तो सबसे पहला credit आपको जाता है क्योंकि मेहनत तो आप नहीं की Yes, other people will contribute something but you should attribute your success to your first अगर आप IES PCS बने हैं तो you are the one who actually has worked hard और मेरे को लगता है जिसने सबसे जादा महनत करी वो आप खुद थे तो पहले में शीशे में देखकर जरा अपने आपको thank you बोल देना then you can give the credit to others when people say na आपकी वज़े से मैं इतना बड़ा आदमी नहीं भई आप अपनी वज़े से बने हैं तो आप अपनी success को किसको attribute करते हैं मैं जादा दूसरों को credit देना पसंद नहीं करता है if I have done something great in my life it is only because of me yes other people are playing some kind of you know contribution in that तो मैं अपनी success को या अगर कोई भी IAS PCS बनता है वो attribute करते हैं इसको हिंदी में बोलते हैं समर्पित करना समर्पित यार कुद देख ले ना हिंदी लिखे समर्पित करना राइट और attributes वैसे वो भी होते हैं virtues है ना गुण, marriage है ना इसको भी हम attributes बोलते हैं ये ध्यान रखना ठीक है तो ये ध्यान रखिएगा चलिए तो हमारा जो answer आया वो क्या है attribute attribute मतला समर्पित करना I attribute the success of अध्यन मंत्रा to its faculty ओके, very good चलिए अब थोड़ा सा guys इसमें spelling mistake का बहुत बड़ा रोल है I don't know why people अध्यन मंत्रा का contact number आपको अध्यन मंत्रा की app पर या site पर मिल जाएगा ठीक है आप उसमें से ले सकते हैं चलिए अगर मैं बात करूंगा ही जरा मैं चारपा spelling जल्दी जल्दी पूछ लिया करूंगा ताकि आप यह पता लग जाए कि we are not very bad at finding spellings because sometimes spelling comes as a surprise for everyone and we are not able to mark the answer just because of the exam pressure okay just because of the exam pressure we are not able to mark the right answer for the spelling and that is a big embarrassment ठीक है that is a big embarrassment यह ध्यान रखिएगा चलिए लगाईए answer cigarette की spelling क्या है guys कोंसी हो सकती है cigarette nine cigarette की spelling कोंसी हो सकती है जल्दी बताइए सारी spelling correct करके दीजी जल्दी और तीनों spelling एक साथ लिखिये जल्दी से पहला spelling क्या है c-i-g-a-r-e-double-t-e say great है ना so nine nine का जो answer है that is b for bombay अगर spelling में if you are getting out of six question 6 question है spelling के out of six अगर चार number नहीं आए फसे पड़े हो आप बहुत बुरी तर है ठीक है यह ध्यान रखना we need at least four number out of six चलिए independent में बस इतना याद रखना सारे e आते है सारे e है इसमें तो इसमें a का कोई roll नहीं है ठीक है तो यह ध्यान रख लेना independent अब देखो यहाँ पर तो एक मट आई एन डी ई पी एन डी एन टी आई एन डी पी एन डी एन टी तो गाइस यहाँ पर तो ए और सी दोनों एक जैसा ही दिख रहा है है ना independent यह तो देखो यह तो गलत हो गई यहाँ पर यार यह दो बार एक जैसी spelling आ गई आई थिंग यह भी सही है दोनों एक ही है वैसी ड्रॉट ड्रॉट क्या है ड्रो यू जी एच्ट ड्रॉट वैसे ड्रॉट में यह भी spelling होती है गाईस है ना ड्रॉट में यह भी spelling होती है इसका मतलब होता है सिप जिसको हम हिंदी में बोलते है घुट है ना you just can finish it in one ड्रॉट तो मैं इसको ए पर जाऊंगा यहाँ पर यह दोनों सेम spelling दिख रही है I N D E I N D E P E N D E N T दोनों सेम है ठीक है तो आप A लगाए या C लगाए आप मार्क स्कूर कर सकते हैं एक ड्रॉट का मतलब अलग होता है बड़ यहाँ पर वो ड्रॉट नहीं है गाईस ठीक है यह ध्यान रखना PRT के लिए भी क्लास चाहिए यार यह फिर वोई तो दिक्कत है यही तो नहीं समझ पाए लोग मैं वोई तो कह रहा हूँ अगर मैंने लिख दिया UP TGT PGT और मैं इस पर लिख देते ना UP PRT या कई PRT तो निकला नहीं लेकिन अगर मैं लिख दू PRT तो यह क्लास PRT की भी हो जाएगी चलिए नेक्स लगाईए जल्दी बताईए 12, 13 और 14 स्पेलिंग बताईए जल्दी से जितने भी लोगों को अप में दिक्कत है, they can approach me on my telegram English discussion with Deepak sir, I will get their problem sorted out, but please approach me only for English special course, ऐसा नहीं है कि guys अगर आपका कोई और course में problem है, आप फिर भी मुझे approach करें, है ना, request to everyone, please approach me only for English and you can approach to other faculty for their respective course, चलिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, कौन सा सही है, 3rd 12 का क्या answer है, ड्राट का मतलब होता है, जब अगर मैं बोलू तो बारिश नहीं होती, उसको ड्राट बोलते हैं, अकाल चलिए देखिए गाइस, यह होता है, देखो, इस वर्ड को हम सही बोलते हैं, ignominy, बड़े प्यारे वर्ड हैं, ignominy, you have brought ignominy to my family by getting married in other caste, normally ऐसे बोलते हैं, मैं नहीं कह रहा है, यह गलत है, सही है, बट कई बार बोलते हैं, तुमने तो मेरी family का नाम ही खराब कर दिया, तुम कलंक हो, तो you have brought ignominy to the family, ignominy का मतलब होता है, बदनामी या कलंक, ठीक है, ignominy मतलब बदनामी या कलंक है, you have brought ignominy to our family, but ignominy की spelling है, I-N-G-I-G-N-O-M-I-N-Y, ignominus defeat, बड़ी shameful defeat बूल सकते हो, उस type में, are you going to fill TGTP, क्या absurd question, चली, hideous, hideous का मतलब होता है, घिनोना, hideous, heinious, audious, है न, heinious, obnoxious, ये सब का मतलब होता है, guys, when something is, जैसे केतने, it's a heinious crime, hideous crime, बहुती obnoxious crime, ठीक है, ये ध्यान रखना, यार, हडा जी, नहीं कर रहा हूं, मैं, I am not going to fill any form, ठीक है, यार, हडा जी, मैं नाम, यार, गलत प्रनाउंस कर रहा हूं, तो my apology, ठीक है, चलीए, और imminent होता है, guys, जो भी चीज होने वाली है, है न, जैसे, UP exam is imminent, imminent मतलब, anything which is going to happen sometime, sometime the negative one, है न, Defeat was imminent for Nitish Kumar, बट थोड़ा थोड़ा बच गए वो, है न, Defeat was imminent for Nitish Kumar, बट थोड़ा थोड़ा बच गए, on the verge उनकी seat आई है, तो अगर देखो, चारो तीनो word भी बहुत अच्छे है, you have brought ignominy to our family, ठीक है, और अगर मैं बोलू तो it's a heinious crime, hideous crime, obnoxious crime, ठीक है, so that can be used, और imminent होता है, anything which is impending, ठीक है, करूना impediments रुकावट होती है, impediments का मतलब रुकावट होती है, so अगर मैं बोलू तो impending, सही word है, but impediments मतलब anything which is an obstacle for someone, तो यह ध्यान रखिए, यहाँ पर homeo status का जो है, यह spelling सही है, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा, चलिए millionaire का बता दीजिए, millionaire में कौन सी spelling सही है, millionaire में spelling बता दीजिए, कौन सी सही है, जल्दी से, जल्दी बताइए, कौन सी spelling सही है, B for Bombay, और guys, इसमें जो है न, देखिए, इसमें कौन सी spelling सही है, fire, choose the correct spelling, अब इसमें कौन सी है, quiescent होता है, चुप रहना, quiescent की जो spelling है, वो है, s-e-e-n-t, quiescent, है न, अब इन पर, देखो, ramification होता है, ramification, t-i-o-n type में बोलते हैं इसको हम, slip shot manner में, यानि लापरवाई से काम करना, he is handling the career in slip shot manner, अगर आप कोई भी काम slip shot manner में करते हैं, hapazard manner में करते हैं, बहुत lazy तरीके से कर रहे हैं, बहुत unplanned तरीके से कर रहे हैं, impermeable होता है, जिसमें से कोई जैसे roof is impermeable, यानि जैसमें से कोई चीज़ टपक नहीं सकती, trickle नहीं कर सकती, है न, तो उसको हम impermeable बोलते हैं, आपको वैसे meaning ना भी पता हो, तो भी आप answer तो लगा सकते हैं, एक idea से, ठीक है, हाँ, धीरे धीरे मैंने बोला, जिसका reading अच्छा है, उसका vocabulary भी अच्छा हो जाता है, because daily basis पे he is doing something, learning something, सो कही न कही निकल के आता है, ये ध्यान रखना, ramifications मतलब political ramifications, यानि उसके परिणाम बोल लो, उसके results बोल लो, उस टाइप में बोल सकते हूँ, ramifications, चलिए लगाई ये meaning, जल्दी करते हैं, देखें, जैसे हम बोलते हैं, कि इसके ramifications जेलना बहुत मुश्किल है, सर अभी paid course में, बिल्कुल आप paid course कभी भी join कर सकतें, English का, गाईस देखो मैं फिर बोल रहा हूँ, बाकी आप respective faculty को, वैसे मुझे पता नहीं क्यों कईयों को लगता है, कि इशू है, बाकी बहुती simple procedure है, एप पर जाकर काम करिए, देखिए उसको मिल जाता है आराम से, ठीक है, कई बार लोग अपने से उसका ID password ठीक से नहीं बनाते हैं, इशू तब आते हैं, दो-दो लॉग इन कर लेते हैं, तब इशू आते हैं, तो वो थोड़ा सा दिक्कत आती है, बाकी कोई ऐसा problem नहीं है, slip short manner का मतलब होता है, जब आप कोई भी लापरवाई है, यह बहुती casual way में काम करो, बहुत desultry fashion में काम करो, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा, human body maintains homostatic itself with the help of bodily function, बिल्कुल सही लाईन है, ठीक है, चलिए impermeable होता है, जिसमें से कोई भी चीज निकल नहीं सकती, जैसे roof को हम impermeable बनाते हैं, यानि बारिश का पानी आ नहीं सकता है, ramifications को repercussions बोल सकते हुआ, ठीक है, चलिए guys, तो यहाँ पर ये वाला answer सही है, sorry, आपका answer ये वाला सही है, और six में से spelling सापकी अच्छी होनी चाहिए, मैं बार बार बोलता हूँ, there can be a question of you know, three, four spelling और five spelling mistakes, and ये चप ध्यान रखना, this is very, very important, चलिए आईए अब थोड़ा सा literature की तरफ बढ़ेंगे हम, literature को मैं ये नहीं कहूँगा कि ये pure literature है, है ना, this is something, quiescent होता है थोड़ा शान्त रहना, quiescent मतलब होता है शान्त रहना, ठीक है, चलिए अब अगर मैं बोलूं किसी को पता होगा, अब बैलेड क्या होते हैं, famous बैलेड के नाम भी याद रखना, ठीक है, कुस किस के बैलेड है, ठीक है, और कौन कौन से है, वो भी याद रखिए, अब बैलेड बताईए, कौन सा चीज है, लगा दीजिए जल्दी, अब देखिए, एसी छोटी-छोटी टर्म, तो मैं ऐसे ही कवर करा दूँगा, what is ballad, what is allergy, pentameter, trachic, sestet, octave, ये सब बहुत जरूरी टर्म्स है, और मैं कहा रहा हूँ, वैसे भी आपको जाननी चाहिए, जर्नल पेपरों में, इदर-उदर, tats में बहुत घुनती हैं ये, ठीक है ना, चलिए 15 का जो ballad जो होता है guys, एक song होता है, जिसके अंदर कोई एक story होती है, ठीक है ना, और कहीं न कहीं किसी को, अगर मैं बोलू तो glorify करती हुई, किसी के बारे में कहानी बताती हुई, that is called ballad, तो हमारा जो answer होगा, वो होगा C for cat, ballad is a fox song, and the orally transmitted poem, dealing with the popular story, है ना, मैं हमेशा example देता हूँ, खूब लड़ी मर्दानी, जहां सी वाली रानी, ठीक है, so any song which is containing some kind of story, giving you the, you know, like the, glorification of particular character, so that song can be called as ballad, the song को हम ballad बूल सकते हैं, यह ध्यान रखिए, चलिए next लेते हैं guys, next में हमारे पास क्या है, denument, है ना, अब denument क्या होता है, जरा उसको बता दीजिए, और literature वालों को तो, यह मैं यह कह रहा हूँ, उनका तो basic का भी basic है यह, है ना, if you are like the literature student, of UP, TGT, PGT, तो यह तो मैं basic का भी basic, इसको मैं यह नहीं कह रहा, यह तो वो है कि अगर form भी भरा होगा, तो पता होना चाहिए, तयारी तो बाद की बात है, है ना, तयारी तो बाद की बात है, if you have filled up the form, these are the basic stuff, जैसे एक play के अंदर, क्या क्या चीजे होती है, Apple lock क्या होता है, प्रलॉक क्या होता है, denument क्या होता है, तो यह ध्यान रखेगा, किस से related होते हैं, यह ध्यान रखेगा, चलिए बताईए जल्दी से, वैसे इसको आप happy log भी बोलते हैं, जो last part होता है, play का जो last part होता है, उसको denument बोलते हैं, तो यह किस से related होता है, एक play से related होता है, आप play के जितने भी starting part, ending part, उसका जो tragic moment होता है, या जो भी होता है, वो सारी चीज़े बिल्कुल एकदम पक्का करके जाईएगा, ठीक है, तो denument जो होता है, वो that is related to your, अगर बोलू तो play से related होता है, और इसको हम यह भी बोल सकते हैं, end of the play, end of the play, और अगर play के end में कोई चीज़ है, तो उसको हम, happy log भी बोलते हैं, प्रियम्बल बोल लो, प्रियम्बल बोल लो, वो starting part होते हैं, यह ध्यान रखेगा, is Ramayna is an epic or ballad, Ramayna is an epic, Ramayna cannot be a ballad, epic is something where you are describing, देखो, epic को समझो, epic वो होता है, जहाँ पहले तो हिंदी में बोलते हैं, महा काव्वे, और epic के अंदर क्या होता है, you describe the god, और the semi god, आप किसी एक central character को पकड़के, उसके आसपा स्टोरी गुमाते हैं, और epic बहुत लेंदी होते हैं, epic बहुत लेंदी होते हैं, आप अपने character के आसपा स्टोरी गुमाते हैं, उसको, कौन होते हैं, जिनको आपने पूजा तो नहीं, जिनको वर्षिप नहीं करा, बट उनकी power god के बराबर ही थी, जैसे बाली, सुगरीव, है ना, बाली हो गया, सुगरीव हो गए, अंगत हो गए, ठीक है ना, या और बहुत character जो है, राम के उनकी रमायण में, जैसे अगर मैं बोलू, तो यार बहुत character है, जो राम के अंदर, which were carrying the power equivalent to the god, ठीक है, बट देवर यूनो, देखो, सबसे जो famous epic है, अगर मैं बोलू, वो है Homer का Iliad, या फिर अगर मैं बोलू तो, Homer का ही Odyssey, है ना, जो की जिसका जिकर आपको Iliad के अंदर भी मिलेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, चलिए, येस, बलराम बोल सकते हो, semi-god, है ना, तो गाइस, demi-god, semi-god होते हैं इनके अंदर, Milton's paradise loss, सबसे important है, सबसे important, जिसने Milton का paradise loss नहीं पड़ा, सेटन को नहीं देखा, Adam, Eve, ये सब, है ना, Belgebob, और ये सब कहानियां नहीं पड़ी, तो गाइस, वो literature में तो ना बैठे तो अच्छा है, ठीक है, वो literature में ना बैठे तो अच्छा है, थोड़ा हार्श वर्ड मैं बोल रहा हूं, बट अगर आपने, John Milton Paradise Lost नहीं पड़ा, आपने, अगर मैं बोलू तो Chaucer नहीं पड़ा, ठीक है ना, आपने William Wordsworth नहीं पड़ा, आपने अगर Shakespeare नहीं पड़ा, डिटेल में, तो guys literature तो फिर नहीं है, हम फिर literature से बहुत दूर है, ये ध्यान रखना, अगर बोलू तो मैं दूसरे का काम नहीं करूँगा, ठीक है, वो सर हमारे Dr. J.K. Tiwari is taking care of the literature, and he is master of literature, है ना, तो to an extent मुझे लगता है, वो already expert है, सॉनेट में कितनी lines होती है, इससे असान question इस संसार में नहीं बना, है ना, although आज पहला दिन था, तो UPT, GT, PGT, तो थोड़ा सा तो रियायत दी जाएगी, है ना, सॉनेट में हम जानते हैं, कि हमारे पास कितनी lines होती है, 14, ठीक है, कितनी lines होती है, 14, ठीक है, ये ध्यान रखना, बट ये ध्यान रखना, एक कर्टेल सॉनेट भी होती है, उसको भी ध्यान रखना, कई बार कोश्चन अलग आ जाते है, कि कर्टेल सॉनेट जो होया, उसमें कितनी lines होती है, चलिए, बताईए कोई एक बार कर्टेल सॉनेट में कितनी lines होती है, कोई बता सकता है कर्टेल सॉनेट में कितनी lines होती है, वैसे उसको कर्टेल लिखते हैं, लेकिन कर्टेल होता है, एक्चवल में, इसमें कितनी lines होती है, कोई बता सकता है, क्विकि पेपर में आ गया, तो फस जाओगे आप, है ना, अगर कोई पूछे कर्टल सॉनेट में कितनी लाइन्स होती है तो अगर मैं बोलू तो actual तो है 10.5 actual वैसे 11 बोल सकते हो बट वो 10.5 होती है अगर बहुत precise में जाओ तो है ना तो ये ध्यान रखिएगा चलिए आज ये next में बहुत simple question पूछ रहा हूँ आज में आपके ये pure exam based question और बिल्कुल 101% आते है पेटराकन को मेरे ख्याल जितने भी the people who are from literature they know the पेटराकन इटालियन जो हमारे वो रहे बहुत famous वहीं से रहने सा की शुरुआत हुई और वहीं से रहने सा जो है वो उटकर आया ठीक है after 150 years उसके बाद आपको यहां पर रहने सा नजर आया गाईस ठीक है 15th century के आसपास so 14th century के poet थे ठीक है ना और जिनका नाम पेटराकन था और उनी से कुछ हट तक Shakespeare की कहते हैं बोरू करी है वो sonnet जो है तो हमारे पास अगर मैं बोलू तो दो पार्ट होते है 14 को जब आप डिवाइड करते हो ठीक है दूसरा पार्ट मैं भी नहीं बता रहा एक पार्ट होता है octave ठीक है जिसके अंदर अगर मैं बोलू तो normal बाते चलते हैं फिर उसके बाद दूसरा पार्ट होता है ठीक है तो octave बोलेंगे हम इसको तो ऐसी छोटी छोटी terms को मैं सारी करा दूँगा जो बहुत जरूरी होती है exam के हिसाब से बहुत ही जरूरी होती है guys है ना आप जैसे किसी ने लिखा है देखे 8 lines होती है octave और sestet होती है 6 lines है ना तो octave होता है और यह बहुत जरूरी है और एक चीज मैं आपको फिर बता दूँ some people think that they know need to know the literature that's why they should मतलब अगर if it is a part of your literature तब आपको मैं तो कहता हूँ वैसे भी पढ़ना चाहिए यह बहुत common terms है आप इसको यह मैं समझिए कि यह literature वाले को ही पता होनी चाहिए these are very common terms sonnet किसको नहीं पता है ना गाड़ी भी आ गई sonnet तो अब ठीक है तो sonnet किसको नहीं पता sonnet है उसके बाद उसका division देखिए दो पार्ट में division होता है first part क्या कहता है second part क्या कहता है वो सब पता होना चीए यह basic lines है चलिए next देखिए guys next क्या कह रहा है मैंने दूसरा बाट भी पूछ लिया six lines को क्या बोलते है first eight को तो हम बोलते है octave second वाली six को हम क्या बोलते है सचिन जी ने पता दिया है मुझे पहले ही ठीक है octave first part है और sested क्या है guys second six part है ठीक है octave first part है और sested जो है वो second part है जिसको हम बोलते हैं यह ध्यान रखना ठीक है चलिए गाईस आज का last question है अच्छा नहीं दो question हो रहा है 2021 two questions है guys जॉन मिल्टन ने कितनी sonnet लिखी है जल्दी बता दीजिए जॉन मिल्टन ने कितनी sonnet लिखी है बता दीजिए जॉन मिल्टन contemporary रहे भाई मैं अगर बोलू तो बहुत famous है भाई शेक्ष्पियर के बाद बहुत बड़ा नाम है जॉन मिल्टन जिनों ने सिरफ 24 sonnet लिखी थी और तहल का मचाया था जिनों ने सिरफ 24 sonnet लिखी थी और तहल का मचाया था तो अगर मैं बोलू तो answer क्या होगा 24 जॉन मिल्टन ने 24 sonnet थी guys लेकिन अगर मैं बोलू 24 sonnet में भी उन्हों ने बहुत जादा मतलब एक तरीके से impact रखा था ठीक है ना तो ये ध्यान रखिए when I read the line answer will mark automatically ठीक चलिए कोई दिक्कत ने शिवा नहीं कोई issue नहीं है ठीक है if you are not from literature but still I would say कि बहुत जादा famous है जॉन मिल्टन paradise lost इनका एक क्रियेशन मानी गई जो शायद बच्चे बच्चे ने पढ़ा है paradise lost guys ठीक है तो paradise lost में जो character है archangels है, belgebob है, saturn है saturn को जो अच्छे तरीके से कई बार दिखाने की कोशिश की गई और सब चीजे है Adam, Eve ये सब बाते उसके अंदर होती है ये ध्यान रखना चलिए एक last question है जो world famous है इसको तो शायद सब कोई पता होगा इसमें तो कोई basic से भी basic है guys ठीक है, Shakespeare every second person knows in this world, okay so Shakespeare की कितनी sonnet गई गई, guys वो बहुत famous है और मुझे लगता है Shakespeare ने sonnet लिखी है 154 है ना, कितने place लिखे है guys, Shakespeare ने place कितने लिखे है sonnet तो उसने लिखी 154, बताइए place कितने लिखे है जल्दी बताइए sonnet तो 150 ठीक है ना they see sonnet तो लिखे उन्होंने guys कितना चलिए very good intelligent audience है 37 है ना कितने है 37 राइट चलिए आज guys इतना ही था यार I hope कि थोड़ा अलग session लगा होगा आपको concentrated लगा होगा UP, TGT, PGT पर भी और इसके अंदर मैं और बहुत चीजे अब सर्च कर रहा हूं for the you know like at least for the next one month or two month will continue with this session anybody who wants to have the detailed understanding of everything there are two courses one is from the like the grammar part most of you are already a part of that तो आप उसको जाकर अध्यार मंत्रा की आप से परचेस कर सकते है और if you want to go with the literature course that you know the literature course is being taken care by Tiwari sir you can also take that particular you know one so both courses are available to all of you ठीक है if you are you know like the discounts are already there तो आप देख सकते हैं उसको ठीक है बाकी we can continue here with the n number of questions और I hope you enjoyed this session और कही न कहीं आपको कुछ सीखने को मिला होगा ये छोटी छोटी बाते जो है ये बहुत मेटर करती है ये ध्यान रखिएगा कि कितनी sonnet किस ने लिखी और आगे जाके guys ये ध्यान रखना अगर मैं बोलू आगे जाके ठीक है आपको मैं थोड़ा सा ये बताऊंगा tricky क्या होते है pen up और pentameter क्या होते है ठीक है hexameter क्या ये सब चीजे देखेंगे I am big pentameter क्या होते है तो ये सब चीजे जो है वो हमें आगे देखनी है small small terms हम कराएंगे ये ध्यान रखिएगा ठीक है चलिए thank you so much for giving your time bye bye from my side आज हम लगता है ठीक है time तो हुई गया ठीक है thank you so much bye bye guys झाल झाल झाल